तो आज हम बनाएँगे पनीर के पराठे। तो सबसे पहले गेहूँ का आटा ले लिया है, उसमें थोड़ी सी ये हरी वाली लहसुन डाली है, नमक, लाल मिर्च पाउडर और अमचूर पाउडर। उसके बाद एक चम्मच तेल डाल दिया है, इससे सॉफ्टनेस रहेगी। और फिर पानी से इसे सेमी सॉफ्ट डो आटा लगा लिया है। आटा लगाने के बाद इसे ढककर रख दिया है पंद्रह से बीस मिनट के लिए। उसके बाद मैंने पनीर बनाया। पनीर की रेसिपी आपके साथ शेयर की है। पनीर को क्रश कर किया ही हुआ था और फिर उसमें प्याज और हरी मिर्च डाल दी मैंने। उसके बाद जो है लाल मिर्ची पाउडर, नमक, अमचूर पाउडर और साथ ही साथ भुना हुआ ज़ीरा पाउडर ऐड किया है। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, थोड़ा ज़्यादा डालिएगा और इसे मिक्स कर दिया है। मिक्स करके रख दिया है। अब पराठे बनाएँगे तो एक लोई ले ली है, उसे बेल लूँगी अच्छे से। उसके बाद जो है इसमें पनीर डाल दूँगी और ये मैं चीज़ के साथ बना रही हूँ तो थोड़ा सा चीज़ इस वक्त ग्रेट करके डालूँगी। सारे पराठों में नहीं डाली हूँ किसी किसी में, इसलिए पनीर में ऐड नहीं किया था। अगर आपको सब में डालना है तो पनीर में ही ऐड कर सकते हैं आप चीज़। उसके बाद इसे इस तरह से कर कर दोबारा से बेल लेंगे और बिल्कुल हल्के हाथों से इसे करना है, नहीं तो ये फट जाएगा पनीर और चीज़ की वजह से। सॉफ्टनेस है फुलके में और ये लहसुन जो मैंने आटा में डाला था, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा इन्हांस हो जाता है। अब तवा को गर्म करके एक चम्मच घी डालकर इसे दोनों साइड से पलट के सेक लेंगे। मैंने चिमटे से किया था, इसलिए वो टूट गया। आप खुरपी से करिएगा इस तरह से तो ये नहीं टूटेगा। ये बहुत ही टेस्टी बना था, आप ज़रूर ट्राई करिए।